अस्सलाम वालेकुम टू my all प्यारे प्यारे यूट्यूब फैमिली। तो आप लोग कैसे उम्मीद है कि अच्छे होंगे और मुझे दुआओं में याद भी कर रहे होंगे। आज है बीस रमज़ान और बीस रमज़ान की <laughs> सहरी मैं बना रही हूँ फिर शेक में। जैसा कि आप लोग अब तक के जान ही गए होंगे कि मैं शेक ज़्यादा प्रेफर करती हूँ सहरी में, बट पीती नहीं हूँ बनाना का। मैं सिर्फ़ मैंगो शेक पीती हूँ और बाकी मैं फ्रूट्स हैं वो खा लिया है खीरा, उतना ही। तो गाइज़ आज का मौसम कुछ इस तरीके से है, बहुत ज़्यादा तेज़ की धूप निकली हुई है रमज़ान में, काफ़ी तेज़ की आज धूप है। फिर अब मैं चलती हूँ, फिर कपड़े अपने जो जो मैंने डाले हैं तो सबसे पहले क्यों ना इसे हटा देती हूँ। और धूप इतनी तेज़ है कि कपड़े तो आपके एक दिन में ही सूख जा रहे हैं गाइस, इतनी इस कदर की तेज़ धूप है, आप लोग देख रहे होंगे, जबकि बालकनी पे मेरे ज़्यादा देर तक आती नहीं है। फ़िलहाल जितनी भी आती है उसमें इतना रहता है कि हाँ मेरे कपड़े एक दिन में अच्छे से सूख सकते हैं। और फिर डेली की तरह आज की भी शुरुआत घर की साफ़ सफ़ाई से ही करते हैं, जो कि काफ़ी ज़रूरी है। और पहला काम मेरा यही रहता है कि सबसे पहले मैं साफ़ करूँ। तो जी आगे बहुत कुछ इंटरेस्टिंग है व्लॉग में, तो उसको देखने से पहले जिन लोगों ने मेरा चैनल को अब तक के नहीं सब्सक्राइब किया है वो सबसे पहले जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियोस को मेरी लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें अच्छे अच्छे, और स्किप बिल्कुल भी ना करें गाइस, क्योंकि मेरी वीडियोस का जो भी इंटरेस्टिंग पार्ट होता है वो मैं ये तो नहीं बता सकती वो आगे आता है कि बीच में या पहले। जब तक आप लोग पूरी वीडियोस नहीं देखोगे तब तक ये मज़ा नहीं ले पाओगे। फिर गाइस चलिए आगे की शुरुआत करते हैं। मैंने ये सारे कपड़े जितने सब आयरन कर लिए हैं और ये है मेरा फाइनली अलविदे का ड्रेस, जो कि मैंने रिवील कर दिया आज आप लोगों से सामने ही। आप लोग देख सकते हैं ये बहुत खूबसूरत सा प्यारा सा मेरा ग्रीन गरारा है और इसके नीचे का ये काफ़ी प्यारा है, नीचे हल्की हल्की चुन दी रखी है, फिर इसके ऊपर भी हल्की हल्की से चुने हैं और लेस है, इस तरीके से दे रखा। और इसके पीछे का जो है वो भी बहुत ही प्यारा है और इसका जो फैब्रिक है गाइस वो एक नंबर का है, बहुत अच्छा है। बस ये इसे आप लोग ज़्यादा गर्मी में नहीं पहन पाओगे। वैसे तो ये बहुत अच्छा है, इसका कलर बहुत प्यारा है, मुझे तो कलर की वजह से बहुत अच्छा लगा। पीछे की साइड का आप देख सकते हैं, एक तरफ इलास्टिक है, एक तरफ प्लेन है। प्लेन आपके पेट पे बेल्ट आएगी जिससे आप लोगों के पेट में दर्द नहीं होगा। ज़्यादातर बेल्ट वाले जो भी ऐसे पहनो उसमें दर्द की शिकायत नहीं होती है, वैसे पहनो इलास्टिक के तो पेट में दर्द की प्रॉब्लम हो जाती है। फिर गाइस ये है मेरी माशाल्लाह से कुर्ती, जो कि बहुत प्यारी काफ़ी खूबसूरत है। तो जी ये मेरी अलविदे की कुर्ती है गाइस।
तो गाइज़ अब आगे की तरफ बढ़ते हैं और आज का ये मेरा प्यारा प्यारा ड्रेस है जो मेरी कज़िन sister ने मुझे gift दिया है। और कज़िन sister मेरी जो है वो खाला की बेटी हैं, जिन्होंने मुझे ये प्यारा सा kurta दिया। इस पर गोल्डन कलर से ये जो आप देख सकते हैं प्रिंटिंग है, ये काफ़ी प्यारी लग रही है और कलर कंट्रास्ट भी बहुत प्यारा है। ये किनारे किनारे आप देख रहे हैं ना, पंखुड़ी लेस लगी है गाइस, पूरे में लगी हुई है। जो इसके नेक पे वर्क है वो काफ़ी बारीक सितारों से है, जैसा कि मुझे बहुत पसंद है। मुझे बड़े सितारों से ज़्यादा मुझे बारीक सितारों का जो वर्क होता है वो काफ़ी प्यारा लगता है। और साथ ही इसके स्लीव पे भी देख सकते हैं पंखुड़ी लेस का वर्क है, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, डिसेंट सा लग रहा है। तो thank you so much my cousin sister.
आपका ये जो ड्रेस है वो मुझे बहुत प्यारा लगा है, बहुत अच्छा लग रहा है। और मैंने इसके साथ में ब्लैक कलर का कंट्रास्ट रखा है क्योंकि मुझे ज़्यादा बेटर लगता है ब्लैक के साथ ऑरेंज का कॉम्बिनेशन होता है, वो उसकी बात ही अलग होती है। और फिर गाइज़ अब चलते हैं कपड़े फैलाने के लिए, क्योंकि मैंने यही ड्रेस है बात लेकर के पहना है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और अब मैं अपने कपड़े जो है वो फैला रही हूँ धूप में। और गाइज़ मैंने ना आज बिल्कुल मैचिंग की चूड़ी पहन रखी है। आप लोग देख सकते हैं ऑरेंज ब्लैक जैसे मेरी ये ड्रेस है, वैसे ही मैंने ये बैंगल्स भी वेयर कर रखी है। फ़र्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि मिल गया। और ये देख सकते हैं मैं ढोकला सोच रही थी बनाऊँ कि ना बनाऊँ, कैसे करते हैं, तो इसमें जिस हिसाब से था मैंने उस तरीके से ट्राई की। और आप लोग देख सकते हैं ये वाला ऑयल था जो कि ज़ैतून का तेल है और खाने में काफ़ी फ़ायदा करता है, नुकसान नहीं करता है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, अब इसी का बना के देखते हैं कैसा बनता है। तो मैंने एक तरफ़ ऑयल डाला, फिर उसमें पानी भी डालना था, तो उस हिसाब से मैंने पानी भी इसमें डाला फटाक से। और अब बारी थी बॉक्स को ओपन करके डालने की, तो मैं वही काम कर रही थी फटाफट से कि जल्दी से अब मैं काट के इसमें डालूँ, क्योंकि मैं लाइफ में फ़र्स्ट टाइम आज बना रही हूँ, मैंने कभी नहीं बनाया है ढोकला वोकला, आज मैं बना रही हूँ। <laughs> तो लाइफ में कुछ ना कुछ नई नई से नई चीज़ ट्राई करते रहना चाहिए, तो मैं उसी तरीके से ट्राई कर रही थी। तो गाइज़ आप देख सकते हैं मैंने जितना भी डाला मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि ये नॉर्मली ऊपर तक आने लगता है। तो मुझे बहुत ज़्यादा वो हुआ कि अरे ये कैसे, तो इसलिए मैंने फटाक से एक और बर्तन निकाला जिसमें इसे मैं अच्छे से पलट सकूँ, और मैंने इसको फटाक से पलट दिया इसमें। और फिर दूसरी तरफ <laughs> चली गई फ़ौरन का फ़ौरन बर्तन धोने के लिए, क्योंकि मुझे टेंशन बहुत होती है बर्तन ज़्यादा ना निकले, बर्तन ज़्यादा ना निकले, बर्तनों की टेंशन बहुत रहती है। तो इधर जो गिरा था पहले मैंने उसको साफ़ किया फटाफट से, क्योंकि वो भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, फैला हुआ था। तो अब आगे कहा देखते हैं क्या करा जाता है। तो मैंने कहा कि थोड़ा सा और डाल देती हूँ क्योंकि ये बड़ा है थोड़ा और इसमें अच्छे से आ जाएगा। तो मैंने कहा बस इतना ही है ठीक, और अब इसको पैक करके नीचे रख देते हैं। तो इसे मैं फाइनली चलाने लगी थी, क्योंकि इसे इतना चलाना रहता है कि इसमें गांठ वगैरह बिल्कुल भी ना पड़ेगा, ज़रा सी भी गांठ नहीं पड़नी चाहिए। तो मैं उसी हिसाब से बना के रख दी। और दूसरी साइड जो भगोना है उसमें नॉर्मली थोड़ा सा पानी है, आप देख सकते हैं मेरे पास कोई भी सांचा नहीं है कि मैं सांचे में बनाऊँ। तो मैंने नॉर्मली भगोना लिया और उसके अंदर ये छोटा भगोना रखा, और पानी का जो क्वांटिटी उसे कम ही रखना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा नहीं, जिससे वो आ जाएगा। फिर गाइज़ ये आप देख सकते हैं सारी चीज़ें। तो मैं इस सब चीज़ों को जा रही हूँ चॉप करने, क्योंकि साथ ही मैं बनाऊंगी आज नूडल्स यानी कि चाउमीन। चाउमीन सबकी बहुत ज़्यादा फेवरेट है और मैं एकदम सिंपल सादी सी चाउमीन बनाती हूँ। तो मुझे भी चाउमीन काफ़ी ज़्यादा पसंद है, पर अपने हाथ की मार्केट की मैं ज़्यादा नहीं पसंद करती हूँ, क्योंकि मार्केट की रहती है पर मसालेदार रहती है, थोड़ा स्पाइसी रहती है और मैं जो बनाती हूँ प्लेन रहती है। तो स्पाइसी हमेशा नहीं मन करता है कि आप स्पाइसी खाओ, इसलिए मैं थोड़ा सा उस तरीके से कर देती हूँ। और मैंने लंबी लंबी कट करने के बाद उसको बीच में से एक बार और कट लगाया है, इसलिए क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा लंबी लंबी नहीं डालूँगी, उतनी अच्छी भी नहीं लगेगी और ये बड़ी बड़ी शिमला मिर्च है, इसलिए इसको इस तरीके से करना ही पड़ेगा। तो मैंने लंबा लंबा कट लगाने के बाद कुछ इस तरीके से भी कट लगा दिया है और फिर एक के बाद एक एक करके सारी शिमला मिर्चों की बारी से बारी आ रही थी कि चलो दो तीन ठो मैं काटूँगी, क्योंकि मुझे शिमला मिर्च का जो टेस्ट है वो नूडल्स में बहुत अच्छा लगता है। और वैसे भी नॉर्मली मैं आप लोग से बता दूँ, मुझे शिमला मिर्च ना बहुत अच्छी लगती है, तो मैं इसकी कई सारी चीज़ें बनाती हूँ। और जो सबसे ज़्यादा पसंद है इसकी रेसिपी में वो है शिमला मिर्च का भरवा। तो मुझे तो पसंद है ही है ही, खैर नॉर्मली पसंद है, मैं बनाती हूँ इसलिए मैं बहुत ज़्यादा नहीं कह सकती हूँ कि बहुत ज़्यादा अच्छी हो। जो लोग खाते हैं वो ज़्यादा अच्छे से पसंद करते हैं, तो उनकी पसंद के लिए मैं अक्सर भरवा बना देती हूँ। और भरवा जब बनाती हूँ ना गाइस, बहुत टेस्टी बनता है, तो मुझे वो भी बहुत अच्छा लगता है। वैसे मैं बता दे रही हूँ, कभी ना कभी मैं बिरयानी में भी डाल देती हूँ, तो बिरयानी में भी जो टेस्ट आता है ना वो शिमला मिर्च की वजह से वो काफ़ी चेंज हो जाता है। साथ ही मैं कट कर रही थी प्याज़ें और हरी मिर्चें, क्योंकि मैं ये भी सारी चीज़ें डालूँगी चाउमीन में, तो ये सारी चीज़ों का जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आने वाला है। और ये रहा मेन पत्ता गोभी, तो ये भी जो रहता है ना इसका भी टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है। तो मैं काट के एक तो चेक कर रही थी कि किस तरीके से कट हो रहा है, तो फिर मैंने इसका बड़ा में से बीच का हाफ़ कर लिया। फिर मैं अब इसका कट करती जा रही हूँ छोटा छोटा, क्योंकि शिमला मिर्च जो है वो उसका साइज़ थोड़ा बड़ा है, तो वो इतनी आसानी से कट तो होती नहीं है। तो उसको जिस तरीके से हो पा रहा था उसी हिसाब से घुमा घुमा के मैं रख रख के कट कर रही थी कि बस किसी तरीके से अच्छे से ये कट हो जाए। तो फाइनली मेरा ये सारी चीज़ें कट हो गई थी और ये मैं एक तरह प्रिपरेशन कर रही थी
आलू चीज़ ब्रेड पकौड़े की। तो आलू चीज़ ब्रेड पकौड़ा जो होता है वो काफ़ी टेस्टी लगता है, बस उसे अच्छी तरीके से स्टफ़ कर हो जाए, क्योंकि वही मेन मुश्किल मेहनत वाला काम होता है। सबसे ज़्यादा मेहनत तो मुझे उसी में लगती है क्योंकि वो जल्दी से स्टफ़ नहीं हो पाता है। तो खैर ये मैं इसका मिक्सचर बना रही हूँ आलू के साथ। बहुत से ऐसे मसाले हैं, उन्हें हरी धनिया और हरी मिर्चों के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर ले रही हूँ। और इधर मेरा ढोकला भी रेडी हो गया है, माशाल्लाह कितनी अच्छी तरीके से आया है। और फर्स्ट टाइम आया, मुझे काफ़ी अच्छे से खुशी हो रही है देख करके। और अब मैं फाइनली किचन में आ गई थी और भी सारे काम करने के लिए, तो मैं इस पे जा रही थी तड़का लगाने के लिए।
तो गाइस तड़का लगाने के लिए मैंने इसमें निकाली थी बनारसी राई और करी पत्ता। और दूसरी साइड ये मैं नूडल्स निकाल रही थी। पानी मैंने एक तरफ़ रखा था बॉयल्ड होने के लिए, साथ ही मैं जो इसमें दिखा रही हूँ विनेगर, सोया सॉस, अजीनोमोटो तीनों चीज़ें हैं। तो वो मेरा अच्छे तरीके से इसी नूडल्स में यूज़ हो जाएगी। जैसा कि आप लोग के पास अगर अलग से नहीं सामान अवेलेबल है तो भी आप अच्छे तरीके से <laughs> नूडल्स के साथ फ़ायदा इसका उठा सकते हो। मुझे ये नूडल्स काफ़ी अच्छे लगे क्योंकि इनके साथ सामानों के इतना ज़्यादा झंझट नहीं पड़ी। फिर एक तरफ़ मैंने रख दिया था और ये मेरा तड़का लग कर के तैयार हो गया है गाइस। और इस तरफ़ मैंने कढ़ाई में पका लिए हैं चने, जो कि अब अफ्तार के लिए जो सामान है वो धीरे धीरे करके एक एक करके मैं रेडी कर रही हूँ। और मेरे जो एक एक करके सामान रेडी होंगे फटाफट से ये दस्तरखान पे रखे जाएँगे, क्योंकि जैसे जैसे होते जाएँ वैसे वैसे रखते जाओ तो इतनी लेट नहीं होती है। इसलिए मैं काम इकट्ठे नहीं, फ़ौरन का फ़ौरन उसी वक्त करती हूँ, उसी वक्त में थोड़ा टाइम हो जाता है। और एक तरफ़ देख सकते हैं मेरे नूडल्स भी रेडी हो गए हैं, तो मैं इन्हें स्ट्रेन करने के लिए इस साइड लाई हूँ। और दूसरी साइड मैंने कढ़ाई चढ़ा रखी है क्योंकि मैं उसमें अब डालूँगी ऑयल, क्योंकि मुझे अब पकौड़े जो हैं वो भी फ्राई करने हैं, इसलिए मैंने कढ़ाई को रख दिया है कि अच्छे से कढ़ाई हो जाए, फिर मैं इसमें ऑयल डालूँगी। क्योंकि जब तक कि बर्तन गर्म ना हो तब तक कि ऑयल डालना बेकार है। ऐसे डालो तो जल्दी ऑयल भी हो जाता है और फिर इतना जैसे मुझे लगता है कि सही रहता है। तो मैंने दस्तरखान उठा लिया है। सबसे पहले मैं दस्तरखान बिछाऊँगी अफ्तार में और उसके बाद मैं एक एक करके सामान ले जा कर के दस्तरखान पे लगाऊँगी। तो सामान जो है वो एक एक करके मैं उठा करके ले जाने लगी। जो जो मुझे ज़रूरत थी, जो जो मेरी चीज़ें रेडी हो गई थी उन्हों मैं ले जा ले जा के रख रही थी। और इधर आप लोग देख सकते हैं मेरा ऑयल भी रेडी हो गया है। तो मैंने कहा चलो भाई इसमें प्याज डालती हूँ सबसे पहले, फिर मिर्चें, शिमला मिर्च अच्छी तरीके से मैंने डाल दिए। और अब साथ ही मैंने पत्ता गोभी भी डाल दी है क्योंकि सारी सब्जियाँ ना अच्छे से गलेंगी। और अजीनोमोटो जो मैंने दिखाया था आप लोग को गाइस, उसका यूज़ होता है गलाने के लिए सब्जियों को, तो मैंने सॉल्ट भी डाला था। इससे भी सब्जियाँ गलती हैं और अजीनोमोटो से भी गलती हैं। तो मैंने कहा चलो बहुत ज़रा सा था ये, बहुत ज़्यादा नहीं था, तो मैंने उसे भी डाल दिया और सब्जियों को अच्छी तरीके से चलाने लगी। और फिर देखा मैंने पत्ता गोभी इसमें एडजस्ट नहीं हो पा रहा था, इसलिए मैंने दूसरी तरफ कर लिया क्योंकि मुझे लेट हो रही थी और पकौड़े भी बनाने थे, तो पकौड़े तो मैं भगोने में बना नहीं सकती थी, नूडल्स तो मैं फिर बना सकती थी, इसीलिए मैंने बर्तन को चेंज कर लिया और एक तरफ नूडल्स की तैयारी करने लगी, एक तरफ ऑयल रख दिया कि वो भी हो जाए अच्छे से, तो मैं गर्मा गर्म पकौड़े भी बना दूँ।
और फिर मेरे काम जो होंगे वो भी जल्दी हो जाएंगे। और जो मेरी गैस है माशाल्लाह से वो इतनी अच्छी है, मैं फिर तारीफ़ करूँगी, आप लोग भी माशाल्लाह ज़रूर लगा दें, क्योंकि सच में गाइस मुझे बड़ा आराम है इस गैस से। तीन होने के उस पर बहुत अच्छा है कि कभी इस पर कोई सामान रख लो, कभी उस पर। तो आपको मैं दिखा रही हूँ, ब्रेड जो है उसको मैं पानी में डिप कर लूँगी सबसे पहले। और ये जो चीज़ की एक पूरा स्लाइस है इसको मैं फोर पीस में डिवाइड कर ली हूँ। तो ये इतने कट जो हुए हैं उस पर आ गए हैं आराम से। और ब्रेड के जो साइड वाले कॉर्नर थे उसे अच्छी तरीके से डिप करके पूरा पूरा मैंने तेल में डाल दिया पकौड़े। तो पानी में जब डिप करो तो ऑलरेडी सच बता रही हूँ गाइस, काफ़ी मुश्किल होता है ब्रेड को संभालना, क्योंकि ब्रेड जो होती है वो बहुत जल्दी मेल्ट होने लगती है। और फिर आप लोग सोचते हो उस पर अभी हमें और भी सारे काम करने हैं, उस पर उसका मैं समझ जो आपने मसाला बना के सामान का बनाया, स्टफ़ करना है, वो भी सामान करना है, तो उतना जल्दी टाइम भी होना चाहिए कि जल्दी जल्दी से इंसान फटाफट से काम कर ले। तो मैं इसीलिए इस तरीके से काम कर रही थी संभाल संभाल के कि ये मेरा काम बहुत कायदे से हो जाए, क्योंकि ये जल्दी बहुत आसानी से नहीं होता है। फिर मेरे पकौड़े जो थे वो गर्मा गर्म से अब रेडी हो रहे थे। तो मुझे अभी और भी पकौड़े डालने थे, खाली मेरे पास इतने पकौड़े नहीं थे, तो और भी पकौड़ों को मैंने साथ ही बना करके रख लिया था कि जब तक कि मेरे ये दो पकौड़े होंगे तब तक कि वो भी हो जाएगा। फिर गाइज़ अब हम घर से निकल रहे हैं मार्केट, क्योंकि आज है sister का बर्थडे। तो बर्थडे के लिए हमने कहा चलो, वैसे तो सेलिब्रेट नहीं करते हैं, बर्थडे आज है भी नहीं कल है, तो ऐसी एक खुशी जो घर पे छोटी मोटी की जाए उसमें केक ले लेते हैं। और फिर घर में डिनर में आकर के हमने ये खीरा खाया, क्योंकि मैं पहले बता चुकी हूँ लाइट खाना खाती हूँ। और इंशाल्लाह अब आप लोगों से नेक्स्ट व्लॉग में मिलूँगी, तब तक के दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।